जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि अच्छे होंगे। चलिए एक बार फिर से स्वागत है चैनल Sanjay Mahato Official में। तो फिर आज का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सब लोग, क्योंकि मैं आज आप सबके बीच डिस्कस करने जा रहा हूं झारखंड पुलिस और उत्पाद सिपाही भर्ती को लेकर, जो कि हमारे परम मित्र लगभग जो है हम लोग पाँच साल से एक साथ रहे हैं, अभी रह रहे हैं फिलहाल। तो आज मैं पंकज सर से आप सबों का परिचय कराने जा रहा हूँ कि आखिर भर्ती कब तक आएगी, आप लोग कैसे तैयारी करें, हिम्मत ना हारें। तो, तो पंकज सर जो है आज आप सबों के बीच अपना अनुभव साझा करेंगे। पंकज सर welcome है हमारे चैनल पे।
नमस्कार नमस्कार।
तो पंकज सर बताइए, हमारे चैनल से लगभग जो है पचास हज़ार जो है स्टूडेंट जुड़े हुए हैं झारखंड से और other state all over India से लगभग जो है जुड़े हुए हैं। तो बहुत सारे भाइयों को अभी भी डाउट है, भर्ती को लेकर नहीं आ रहा है, तो उस पर विचार विमर्श दीजिए कि आखिर भर्ती आएगी या फिर नहीं आएगी। सर
सबसे पहले मैं बता दूं कि Sanjay Mahato Official जो चैनल है इस पर हमको आज बुलाया गया है।
जी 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 जी
मैं पहली बार इस चैनल में आया हूं और बहुत खुशी लग रहा है कि इन्होंने कितने सब्सक्राइबर है आपके पास?
पचास हज़ार लगभग।
पचास हज़ार सब्सक्राइबर, जो कि लगभग एक सालों में इतना कर लिए हैं।
हाँ जी जी।
और देखिए वैकेंसी की बात है तो वैकेंसी है, देखिए सरकार अढ़ाई साल पार हो चुकी है और सरकार लगभग आने वाले समय में हाल फिलहाल कुछ ही महीनों में लगभग तीन से या चार महीना में लगभग वैकेंसी पूरी तरह निकाल निकाल देगी।
जी। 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 तो पंकज सर, जैसा कि वैकेंसी तो आ रही है, ऐसा नहीं कि जैसे सिर्फ एक विज्ञापन नहीं निकाल रहे, विज्ञापन तो आ रहा है, टाइम टू टाइम तो विज्ञापन आ ही रहा है।
और
देखे जैसे कि चाहे वो आईटीआई इंस्ट्रक्टर हो, जितने भी अदर वैकेंसी हो, लेकिन जितने मेरे स्टूडेंट जुड़े हुए मेरे चैनल से, सभी को चाहिए झारखंड पुलिस, उत्पाद सिपाही, मतलब टेंथ लेवल का जो डिफेंस जॉब है, तो उस रिलेटेड आप क्या कहना चाहते हैं?
देखिए वैकेंसी आएगी तो सबसे बड़ी मात्रा में आएगी। जब 2015 में जब वैकेंसी आई थी तो उसमें लगभग सात हज़ार पोस्ट की बहाली होनी थी, लेकिन उसमें पाँच हज़ार बहाली हुई।
जी। जी।
तो 2015 से लेकर 2022 पार हो चुका है, लगभग पार होने वाला है। तो सात साल से तकरीबन लंबी बहाली नहीं हुआ है।
जी। जी जी।
हुआ है 600 800 इस तरह का छोटा मोटा बहाली हुआ है।
मतलब बड़ी मात्रा में जो है भर्ती नहीं हो पाया है।
हाँ, तो एक बार लगता है इन जो सरकार है, हमारे हेमंत सोरेन की सरकार जो है, वो इन साल 2022 के लगभग अंत तक या फिर अंत महीना तो लास्ट हो गया है, साल अंतिम होने वाला है, तो इसमें लगभग ही वैकेंसी निकालेगी ही निकालेगी।
जी। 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 तो क्या सर आपको लगता है मतलब इन साल वैकेंसी आ जाएगा, क्योंकि आप अक्टूबर महीना प्रारंभ हो चुका?
हाँ, अक्टूबर ये देखिए दिसंबर तक आपकी वैकेंसी लगभग निकल जाएगी और इसकी नियुक्ति की प्रक्रिया आपका जनवरी महीना से नए साल से प्रारंभ हो जाएगी और लगभग ही बम्पर बहाली आएगी, कम से कम तो तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार इस लेवल के पुलिस की बहाली तो हाँ दस हज़ार तो पुलिस की बहाली देना ही है, क्योंकि सात साल से कोई बहाली नहीं हुआ है।
जी। दस हजार प्लस आएगी सर के? हाँ हाँ। तो जैसा कि पंकज सर ने बताया, वैकेंसी इन साल के लास्ट तक या फिर जो नेक्स्ट ईयर दो हज़ार तेईस प्रारंभ में आ ही जाएगी। जो भी नेक्स्ट वैकेंसी आने वाली, जैसे कि झारखंड पुलिस सभी का इच्छा है ज्वाइन करने का, झारखंड पुलिस जितने भी लगभग स्टूडेंट हैं मेरे चैनल पर जुड़े हुए, तो जैसा कि पंकज सर ने बताया, बहुत दिनों से नहीं आया हुआ है वैकेंसी, बहुत जल्द आएगा, सरकार उस पर लगातार जो है कार्यरत है। उसके बाद जो है मैं बता देना चाहता हूँ, बहुत ही पंकज सर ने एक बहुत ही बड़ी बात कही है, बहुत ही बड़ी मात्रा में देखिए वैकेंसी तो आती है लेकिन बहुत ही कम मात्रा में, 400, 500 या फिर 600, 700, 1000 के 1000 के अंडर में ही जो वैकेंसी आती है। लेकिन झारखंड पुलिस, जिसको हम लोग जिला पुलिस बोलते हैं, और जैप दोनों का संयुक्त रूप से जो है विज्ञापन निकाला जाता है जेएसएससी के द्वारा। तो मैं बता देना चाहता हूँ बहुत ही बड़ी मात्रा में वैकेंसी आती है झारखंड पुलिस, जिसको लोग जिला पुलिस बोलते हैं, झारखंड सशस्त्र पुलिस, झारखंड आर्म पुलिस। तो आप लोग जो है तैयार रहें। तो और एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पे मैं डिस्कस करने जा रहा हूं पंकज सर से। पंकज सर, जैसा कि उत्पाद सिपाही Excise Constable का अप्लाई हो चुका है, तो फिजिकल का डेट भी बहुत जल्द जो है अनाउंस होने वाला था, तो उस पर आपका क्या कहना है?
देखिए, यहाँ पर जो सरकार का जो अभी चल रहा है, सरकार अभी पिछले कुछ दिनों में देख रहे थे कि सर, तो सरकार अभी किस तरह से फंस रही थी, तो अभी हेमंत सोरेन जी के, के, जी कोर्ट में फंसे हुए हैं, कुछ महीनों में सब क्लियर हो जाएगा कि इस, और उसके बाद बोले एक दो महीना बाद जो पूरा है, जहाँ से बहाली स्टार्ट की प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी, उसके बाद दिक्कत नहीं होगा।
जी। हाँ। जी। जी। तो जी। जी। जी।
उसके बाद लंबी मात्रा में बहाली आएगी और सरकार ढाई साल कार्यकाल पार कर चुकी है, ढाई साल मात्र बचा हुआ है, तो वो भी सरकार चाहेगा कि हम जितने से बहाली अभी नहीं किए हैं तो वो पूरी कर ले, ताकि आने वाले जो अपना सरकार जो चुनाव में जो वादा जो किए थे सरकार, वो अपना तैयार रहेगी अगला चुनाव के लिए।
जी। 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 पूरा करें। जी जी।
तो बहाली फिक्स है, बहाली आएगा ही आएगा, है ना।
तो पंकज सर बहुत
तैयारी आप लोग कीजिए, है ना। और बाकी रहा बात उम्र का, तो उम्र में ये जो नहीं निकाले हैं बहाली तो उसमें छूट मिलेगा दो तीन साल का, दो तीन साल का।
छूट मिलेगा सर, क्योंकि बहुत सारे भाइयों का एज जो एक्सपायर कर चुका है, एज, हाँ, पार हो चुका है।
देखिए एज एज एक्सपायर हो चुका है।
कमेंट बहुत सारे भाई करते हैं।
देखिए पिछले बार जो 2015 की जो बहाली आई थी हम लोग का पुलिस होगा, है ना, जिला पुलिस का, तो उसमें जनरल का एज था 25 वर्ष, ठीक, ओबीसी का था 27, है ना, तो तीस साल था।
जी। हाँ। जी। आठ सत्ताईस साल, एस टी एस सी का था तीस साल अधिकतम था, न्यूनतम अठारह साल।
तो जनरल का जो 25 साल था तो दो साल कम से कम बढ़ना चाहिए, दो साल बढ़ कर यानी 27 जनरल का हो जाएगा, और ओबीसी का 27 से उनतीस साल तक छूट मिलेगा, क्योंकि बहाली नहीं आया है, सात साल से कोई बहाली उतना भरपूर मात्रा में नहीं दिया है सरकार।
हाँ। हाँ। हम्म, हाँ। हाँ, वैसे भी कोरोना कार्यकाल में दो साल तो मार कर गया है।
हाँ, कोरोना का दो साल
तो चलिए, उत्पाद सिपाही का दौड़ बहुत जल्द जो है होनी है, आप लोग तैयारी करें फिजिकल की। तो बहुत सारे भाइयों को सर अभी भी डाउट है कि कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि उच्च न्यायालय में जो है याचिका दायर हुआ है, तो क्या फिजिकल होगी या फिर ये जो है बीच में रद्द कर दिया जाएगा भर्ती प्रक्रिया?
कैंसिल नहीं होगा, क्योंकि ज़्यादा पदों की बहाली नहीं होनी है। 600 सरकार अभी टाइम ले रही है, कुछ ही दिनों में आ जाएगा।
तो चूंकि सर जैसा कि झारखंड में अभी नियोजन नीति, न्यू नियोजन नीति बनने के लिए तैयार है, तो ऐसे में क्या वो तो पुराना नियोजन नीति के आधार पर बना निकाला गया है विज्ञापन, तो क्या नया नीति के आधार पर फिर से उसको दोबारा निकाला जाएगा या फिर उसी से आवेदन से आप क्लियर कर दिया जाएगा?
अगर नया अगर नियोजन नीति अगर आती है, नया से वैकेंसी फिर देना पड़ेगा, नया वैकेंसी फिर निकालेगा, फिर इसको हटा देगा, फिर नया तरीका से फिर उसको नया से अप्लाई होगा, तो उससे दिक्कत नहीं है।
ओ मतलब मतलब कैंसिल होने की संभावना है,
हाँ, कैंसिल होगा, लेकिन जो भर चुके हैं अभ्यर्थी उनका उनका एप्लीकेशन उन्हीं से हो जाएगा।
उनको मौका मिलेगा जी। चलिए, ये तो रहा भर्ती प्रक्रिया को लेकर आगामी झारखंड के जितने भी नेक्स्ट वैकेंसियां झारखंड पुलिस हो, उत्पाद सिपाही का दौड़ हो। तो अब आते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पे मैं पंकज सर से डिस्कस करने जा रहा हूं कि इन, इनका जो है संघर्ष, चूंकि आप जानते हो किसी भी गवर्नमेंट जॉब को ग्रैब करने के लिए, किसी भी नौकरी को पाने के लिए काफ़ी संघर्ष करना पड़ता है। तो पंकज सर ने कितना संघर्ष किया है झारखंड पुलिस ज्वाइन करने के लिए, आज आप सबों के बीच अनुभव साझा करेंगे। तो पंकज सर, आप कैसे तैयारी करते थे पहले बताइए।
देखिए, मैं पहले बता दूं कि कोई भी जॉब हो या फिर सेंट्रल हो या फिर स्टेट लेवल का जॉब हो, नौकरी पाने के लिए बहुत जिद करना पड़ता है।
जी जी।
कोई भी परीक्षा को क्वालिफाई करने के लिए, नौकरी पाने के लिए आपको मेहनत तो भी करनी भी पड़ेगी। परीक्षा का सौर जो है सो आप तो खाली पीटी कर दिया ना।
हाँ, अब एक एग्जाम, उस टाइम हम लोग तो दो प्री और मेंस दो एग्जाम दिए थे, क्वालिफाई प्री था
और मैं अच्छा गलत हो। जब 2015 का जब वैकेंसी आया था पुलिस का, तो उसमें दो परीक्षा थे, एक पीटी थे, एक मेंस।
जी।
सबसे पहले पीटी का परीक्षा होता था, उसके बाद तीन चार महीना बाद अब पीटी जब पास होइएगा तब मेंस का परीक्षा होता था। उसके बाद मेंस पास करने के बाद रनिंग, मेडिकल, उसके बाद फिर आपका सर्टिफिकेट का वेरिफिकेशन होता था। तो प्रोसेस बहुत लंबा होता था, दो दो परीक्षा था। उसके बाद हाँ, अब
हाँ, उस टाइम टफ था, अभी भी कंपटीशन टफ है क्योंकि बहुत दिनों बाद वैकेंसी आएगा तो बहुत हाई लेवल का कटअप जाएगा इस बार।
अब देख रहे हैं कि नया जो आया है, अब जो निकल रहा है एप्लीकेशन पुलिस का, तो उसमें एक ही परीक्षा है, डायरेक्ट मेंस है, उसी में आपका बढ़िया से नंबर लाना पड़ेगा, ज़्यादा ज़्यादा एक ही नंबर, खाली पास नहीं करना आपको, नंबर सबसे ज़्यादा रहे चाहे, ताकि कटअप हाई भी अगर जाएगा तो आपका मेरिट में नाम आ जाएगा।
हाँ। हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा, ऐसा नहीं कि आप सोचते होगे कि क्वालिफाई करने से मेरा हो जाएगा, नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा तो आपका मेरिट बन जाए जी।
तो इसके लिए मेहनत करना पड़ेगा, पढ़ाई के साथ साथ आपको फिजिकल, मेडिकल सब ध्यान देना पड़ेगा।
तो पंकज सर, आपने कोचिंग सेंटर ज्वाइन किया था, कोचिंग से तैयारी किए थे या फिर घर पे रह के ही जो तैयारी किए थे, जो झारखंड झारखंड पुलिस स्पेशली
एक तो क्या मैं हजारीबाग में पढ़ा हूँ तो तकरीबन एक साल कोचिंग किए थे।
कोचिंग किए थे
हाँ, एक साल हजारीबाग में कोचिंग किए थे।
जी। तो सिलेबस के आधार पर करते थे या फिर कैसे करते थे?
नहीं, एडमिशन के एग्जाम के लिए आपका जो नॉर्मल जो विषय है, चाहे चाहे वो मैथ का हो गया, चाहे रीजनिंग का हो गया, चाहे जीके जीएस, के एग्जाम के लिए हम लोग को हिंदी, खोरठा ये सब पढ़ना पड़ता है अलग।
जी। जी। जी, अलग से अलग से पड़ता है जी,
हाँ, अपना जो लैंग्वेज जो है, हाँ, लैंग्वेज पेपर जो अगर तो कर दिया है, बहुत अच्छा कर दिया है।
लैंग्वेज पेपर। तो पंकज सर, हम सुने हैं कि आप हजारीबाग में कोचिंग भी पढ़ाते थे, यह सही है या गलत है?
हाँ, तकरीबन एक साल पढ़ाए थे।
पढ़ाए थे तो मतलब कॉम्पिटिटिव पढ़ाते थे,
पढ़ाने से अच्छा रहता है, अगर किसी को पढ़ाइएगा तो आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को आप सॉल्व कीजिएगा और और जल्दी से जल्दी आप क्वेश्चन को बना पाइएगा।
सॉल्व कर पाइएगा। हाँ,
पढ़ाने से आपका भी एक्सपीरियंस बनता है कि कोई भी क्वेश्चन को हम शॉर्ट में कैसे बना दें।
जी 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 जी। तो सर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम का पढ़ाते थे या फिर जो है टेंथ लेवल एट्थ लेवल का?
सभी प्रकार का पढ़ा देते हैं।
सभी प्रकार का ना।
हाँ,
तो स्पेशली जीके जीएस या फिर मैथ रीजनिंग, किस तरह टाइप सब्जेक्ट, किस किस सब्जेक्ट को आप पढ़ाते थे सर?
ज़्यादा मैथ रीजनिंग है ना कंपटीशन के।
मैथ रीजनिंग। तो चलिए, काफ़ी अच्छा लगा पंकज सर से जुड़ के, काफ़ी अच्छा अच्छा बातें हम सबों के बीच में जो है पंकज सर ने शेयर किया। तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद सर, आप हमारे चैनल से जुड़े, हमारे स्टूडेंट को इतनी अच्छी अच्छी बात, बात कही।
धन्यवाद, धन्यवाद,
तो हमारे चैनल से जुड़ने के लिए मैनी मैनी थैंक यू आपको।
धन्यवाद। मैं लास्ट में कहना चाहता हूँ कि आप लोग लगे रहिए, एक दो महीना में बहाली लगभग आ जाएगी और आप लोग भरपूर दिन रात मेहनत कीजिए और फिजिकल हल्का हल्का भी स्टार्ट कीजिए।
जी जी जी
जिसका नहीं हो रहा है, जिनका हो रहा है तो वो तो ठीक है, हाँ हाँ, उनका रिटर्न पर एग्जाम फोकस कीजिए।
जी हाँ, वो रिटन एग्जाम पे फोकस करें। जी,
और जिनका दौड़ नहीं हो पा रहा है तो हल्का हल्का मेहनत कीजिए। शुरू में पाँच किलोमीटर, फिर छः, दस, अपने आप हाँ बन जाएगा।
हो जाएगा।
दस किलोमीटर कोई बड़ी बात नहीं है, एक घंटा का समय है, बहुत काफ़ी है।
हाँ ठीक जी। तो चलिए, पंकज सर ने आज काफ़ी अच्छी अच्छी बात कही हम सबों के बीच में। चलिए फिर इसी तरह का लेटेस्ट और सटीक टॉपिक जानने के लिए हमारे चैनल से जो जुड़े रहें। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दे, बगल में घंटी का निशान होगा उसको प्रेस कर दे, ताकि जो हमारे आने वाले इस तरह के लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करें। Thank you, thank you for watching.